तो I think अभी हम लाइव हैं और कैमरा स्क्रीन में कोई दिक्कत है। एक बार मुझे बता दीजिए ऑडियो वीडियो परफेक्टली आ रहा है क्या? तो सबसे पहले हाय एवरीवन, सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ। मेरी आइज़ में छोटी सी इंजरी हुई है एक्चुअली परसों रात को जब मैं सो रहा था तो मेरा नील आँख में लग गया, जिसकी वजह से थोड़ा सा स्किन में टीयर हुआ है और इसी वजह से मैं ग्लास पहना हूँ एंड I hope आप उसे टॉलरेट कर लेना। और दूसरी चीज़, अभी मैं नहीं आता आज के अभी लाइव बिल्कुल भी नहीं आता, बट पेपर इस तरीका का गया कि मुझे लगा कि मुझे आपसे बात करनी चाहिए और हमें फर्दर डिस्कशन करना चाहिए कि आगे हम क्या करें। तो यहाँ पर आप देखिए, इस बार आप किसी की भी बात सुनिएगा मत, आप बस अपनी बात सुनो और मेरी बात सुनो। आपको पता है पेपर टफ था और मुझे भी पता है पेपर टफ था और सीरियसली पेपर टफ था। जैसे लास्ट टाइम हमने देखा था SFM का पेपर टफ था और इस बार सेम वैसे FinancialReporting का पेपर टफ आया। और I think मेरे हिसाब से अभी तक जितने बार भी पेपर आए CA final new syllabus का, fr का, ये मेरे हिसाब से आज तक का ये टफेस्ट पेपर, मेरे हिसाब से टफेस्ट पेपर है। तो अब करना क्या आगे, देखो पेपर ऐसा है कि जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो हाँ मैं कहता हूँ कि मैनेजेबल भी था, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे जैसे कि अगर आप कहोगे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का क्वेश्चन मुझे दिखा कि वो सिंपल क्वेश्चन था, मैनेजेबल क्वेश्चन था, और भी कुछ कुछ क्वेश्चन थे जो मैनेजेबल थे। तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे जो मैनेजेबल नहीं थे। क्वेश्चन वन कंसोलिडेशन में बहुत सारे एक्स्ट्रा से एडजस्टमेंट दिए हुए थे, बोनस से रिगार्डिंग, स्टेप एक्विजिशन भी कंसोलिडेशन में डाल दिया गया। तो बहुत सारी चीज़ें थी जो एग्जाम में मेरे ख्याल से तीन घंटा में एक नया नवेला क्वेश्चन आपको दिख जाए तो वो आपके लिए पॉसिबल नहीं होगा, वो मैं समझ सकता हूँ। तो यहाँ पर बेसिकली the thing is कि पेपर तो टफ था, वहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि फिफ्टी, फोर्टी टू फिफ्टी तक स्कोर करने वाला लाइक पेपर था, बिल्कुल भी एग्जाम्पशन वाला पेपर तो नहीं था। एंड किसी का अगर आएगा भी तो वो ऐसे क्या पता थोड़े बहुत ग्रेस मार्क्स वगैरह देगा तो आ भी सकते हैं, बहुत जनों के आएंगे भी, और अदरवाइज पेपर टफ था, ये आपको समझना है। तो अब हम आगे क्या करेंगे, तो देखो अभी आप ये बात समझ लो, पिछली बार भी SFM का पेपर टफ था तो ऐसा थोड़े ना हुआ कि सारे बच्चे फेल हो गए, बहुत सारे बच्चे पास भी हुए थे, बहुत सारे बच्चों को SFM में अच्छे नंबर भी मिले थे। तो अब ये बात समझ लीजिए, अभी घबराने का टाइम नहीं है। अभी आप में से कोई भी एक बच्चा ये मत सोचेगा कि यार fr का पेपर तो बहुत ही गंदा गया, fr का पेपर तो हमारा बर्बाद हो गया, अब हमारे पास कोई चारा बचा नहीं, अब हम एक काम करते हैं, अब हम एग्जाम छोड़ते हैं, हम आगे, अगले अटेम्प्ट की तैयारी करते हैं। या फिर बहुत सारे बच्चे ये भी बोलेंगे कि हम एक काम करते हैं, हम मतलब सीए छोड़ देते हैं। तो ये थॉट्स आपके अंदर आएगा, बट आप मेरी बात सुनो, ऐसा कौन सा अटेम्प्ट किया मुझे बताओ जिस अटेम्प्ट में एक भी पेपर टफ नहीं आया हो।
आउट ऑफ द बॉक्स नहीं आया हो। हम हमेशा से देखते आ रहे थे, हमने पहले कितनी बार देखा कि audit out of the box आया हुआ है, पहले पहले law out of the box आया हुआ कितनी बार, SFM तो दो तीन बार आउट ऑफ द बॉक्स आया हुआ है पहले, इवन डीटी का पेपर भी पहले आउट ऑफ द बॉक्स आया हुआ है, कॉस्टिंग का पेपर भी आया हुआ है, सारे पेपर, बस हाँ एक FR का पेपर बचा हुआ था जो नहीं आया हुआ था, कहीं ना कहीं नहीं आया हुआ था। मतलब एक होता है ना कि मैनेजेबल जैसा पेपर तो होता था, एवरेज या एबव एवरेज पेपर हुआ करता था, बट इस प्रकार का पेपर नहीं होता था। तो हमारे अंदर भी एक थॉट था कि चलो ठीक है FR का पेपर तो एक मैनेजेबल टाइप का आएगा। पहली बार आईसीए ने FR में इस बार इन्होंने आ, क्या क्या समझ लो बॉम्ब फोड़ा इन्होंने कि हम चलो इस बार हम पहला पेपर FR में बॉम्ब फोड़ देते हैं। और यहाँ से प्रॉब्लम क्या आएगी, अब ये पहला पेपर हो गया, प्रॉब्लम ये है अगर मान लो ये तीसरा या चौथा पेपर होता तो आपके अंदर एक मोटिवेशन आ जाता है, चलो इतने एग्जाम्स दिए बाकी के बचे हुए भी दे देते हैं। बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये आ सकती है कि ये पहला पेपर है, तो आप अपना अपने डीमोरलाइज मत होइए। आप आप ये सोचिए कि चलो ठीक है पहला पेपर जो गया गया, इसमें हम भगवान से प्रे करेंगे हमें पासिंग मार्क्स मिल जाए, फोर्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी जो भी है मिल जाए हमें, और बाकी के जो पेपर आप देखना वो कंपैरेटिवली ईजी होंगे, अच्छे होंगे, इतना मुझे भरोसा है, आप देख लीजिएगा अच्छे जाएंगे बाकी के पेपर। तो अभी आप सब चीज़ों को भुला दीजिए। पेपर रिव्यू की अगर आप मुझसे बात पूछोगे कोई सेंस नहीं बनता। अभी आपके साथ मैं पेपर रिव्यू करूंगा या फिर आप किसी के साथ पेपर रिव्यू करोगे, कोई सेंस ही नहीं बनता। मैंने कह दिया, आपको भी पता है पेपर टफ है, और इस बार कोई कहे ना कि पेपर ईजी है तो समझ जाना, फिर आप समझ जाना, बस मैं आपको इतना ही बोलूंगा, मतलब कि है ना वो कितना सच है कितना झूठ है। पिछली बार मैंने कहा था SFM पेपर टफ है, मैंने नहीं कहा था, आपने भी कहा था, हमने सबने कहा था। तो जनरली अगर हम सब कह रहे हैं FR का पेपर टफ है, और Telegram में जाके देख लो पता चल जाएगा कि FR का पेपर कितना टफ है। तो इसलिए आप ये एक्सेप्ट कर लो कि FR का पेपर टफ है, पूरा का पूरा इंडिया के लिए टफ था, हम अकेले के लिए टफ नहीं था, पूरा का पूरा इंडिया भी टेंशन में FR को लेके। और अभी बस क्या चीज़ होने वाला है कि जो बच्चे यहाँ से क्विट कर जाएंगे वो बच्चे की तो जर्नी खत्म नवंबर 23 की। जो बच्चे यहाँ से क्विट नहीं करेंगे, जो बच्चे आगे के बारे में सोचेंगे, वो बच्चे देखना पास हो जाएंगे। तो अब ये सोच लो कि बहुत सारे बच्चे तो क्विट करने वाले हैं, वो डर के मारे आगे एग्जाम ही नहीं देंगे, क्या पता आप वो बच्चे में से आप उसमें इंक्लूड मत हो जाएगा। आप ऐसा करोगे कि आप पूरा एग्जाम दोगे, अगर आपने बोथ ग्रुप का ठाना हुआ है पूरा बोथ ग्रुप की तैयारी करोगे, अगर आपने सोच रखा हो कि आप सिंगल ग्रुप दोगे पूरा सिंगल ग्रुप आप अटेम्प्ट करोगे, जितना आपको आता है उतना आप उतार के आओगे एग्जाम में, कोई भी एक पेपर छोड़ने वाले नहीं हो आप। और दूसरी चीज़, अभी रोना बंद कर दो आप, अभी रोना धोना है ना FR का, ये सब रोना धोना नहीं चलेगा, अभी आपको बंद करना है। इस चीज़ के लिए कसम खानी होगी कि हम आपको अब हम रोना धोना बंद करेंगे, FR के बारे में जो होना था सो हो गया। अब ऐसा इतना भी रोना धोना नहीं करेंगे कि आगे SFM का पेपर खराब हो जाए हमारा। तो अब आगे के लिए मैं आपको ये कहूँगा कि आगे आपका SFM पेपर आने वाला है, हम ये प्लान करते हैं कि हम SFM के बारे में क्या करें, SFM को कैसे तैयार करें, हम उसके बारे में प्लान करेंगे। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि सनग्लासेस मैंने बता दिया कि रीज़न की वजह से मैंने पहना है क्योंकि आई में इंजरी हुई है, है? तो अभी हम ये डिस्कस करते हैं कि हम SFM को कैसे तैयार करें। अब आपके मन में ये सवाल आएगा कि सर FR का पेपर तो इतना टफ आ चुका है, अब SFM का पेपर भी इस प्रकार का आ सकता है, क्या पता, तो हमें अब तैयारी उस अकॉर्डिंग करनी चाहिए। ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए। आपने जिस वे से तैयारी करी है उसी वे में आपको रिवीजन करना है। अभी आपके पास बस वन एंड हाफ डे बचा हुआ है, तो ऐसा कोई बहुत टाइम नहीं बचा हुआ कि आप अपनी तैयारी को चेंज करोगे। कुछ भी चेंज नहीं करेगा कोई भी बच्चा। जिस बच्चे ने जिस प्रकार तैयारी की हुई है, जितना क्वेश्चन जो जो किया हुआ है, उसी स्ट्रेटेजी के साथ आप पूरा एंटायरली रिवीजन करोगे। आप ये चीज़ मेक श्योर कीजिएगा। तो SFM में कोई भी प्रकार का चेंज मत कीजिएगा और यहाँ से क्विट मत कीजिएगा। यहाँ से क्विट करोगे तो ऐसे भी फेल ही हो फिर आप। तो इससे बेहतर हम लड़के फेल पास हो जो बात के लिए छोड़ देना, हम लड़ाई करें ना। तो अभी आप बीच में जंग को छोड़ना नहीं है आपको, ठीक है। एक पेपर टफ आया आया, बाकी तीन पेपर हम उम्मीद करते हैं अच्छा जाएगा और हमारा एग्रीगेट जो भी ये बनेगा और हम सीए बनेंगे। सिंपल सी बात है, एज सिंपल एज that. और देख लेना FR के पेपर में मार्क्स कहीं ना कहीं से आ जाएंगे। पेपर टफ आया तो मार्क्स भी कहीं ना कहीं से मिलेंगे हमें। तो ये चीज़ के बारे में आप सोचेगा। तो अभी हम SFM की तैयारी हम कैसे करें सर? तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सभी चैप्टर्स के रिविजनरी वीडियो हमारे पास है। आपको अगर खुद से सेल्फ स्टडी करके तैयारी करनी है, सेल्फ स्टडी करके आप रिवीजन कीजिए या रिविजनरी वीडियो का सहारा लीजिए। मैं Telegram में सभी रिविजनरी वीडियोस के लिंक डाल दूंगा। तो आज के दिन क्या करना चाहिए सर? आज के दिन मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको थोड़ा सा भी माइंड हैवी लग रहा है तो फॉरेक्स डेरिवेटिव्स वगैरह आज मत उठाइए। आज आप एक काम कर सकते हो, security valuation, corporate valuation, mergers, ये सारे चैप्टर्स कर लीजिए, म्यूचुअल फंड कर लीजिए, ये चैप्टर्स आज कर लीजिए। फिर कल सुबह जैसे आप सो के उठोगे, जिस भी वक्त सो के उठोगे, तब आप क्या कीजिएगा, फॉरेक्स कर लीजिएगा, डेरिवेटिव्स कर लीजिएगा, आईआरआरएम, ये तीनों एक साथ कर लीजिएगा और बाकी जो भी रिमेनिंग चैप्टर्स आपका रहेगा वो उस अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आप तैयारी अपनी ऐसी कीजिए। तो आज के लिए प्लान, एक टारगेट बना लीजिए कि आज एटलीस्ट हम एक काम करते हैं, security valuation, corporate valuation, merger और पोर्टफोलियो अगर पॉसिबल हो, अगर हम लेट नाइट तक पढ़ने वाले तीन चार बजे तक, तो हम ये मेक श्योर करते हैं कि ये चार चैप्टर हम खत्म करें कम से कम। और म्यूचुअल फंड भी अगर हो जाए तो चलो म्यूचुअल फंड एड ऑन करके हम खत्म करते हैं, नहीं होगा कोई बात नहीं, हम कल करेंगे। पर जितना हो सके आज हम पुल करते हैं। और मैंने तो रिसेंटली इक्कीस तारीख को एक मैराथन लिया था जहाँ पर मैंने सिक्योरिटी वैल्यूएशन, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन और पोर्टफोलियो रिवाइज कराया था, तो वो मैराथन रिवीजन आप देख सकते हैं। और इसके अलावा बाकी डेरिवेटिव्स आईआरएम भी पाँच घंटे का है, वो सारा आप रिविजनरी वीडियो में Telegram में आप ज्वाइन कर लीजिएगा। Telegram में मैं सभी का लिंक आज फिर से मैं शेयर कर दूंगा, आप उसके थ्रू देखिएगा। इस बार मैंने प्लान किया था मैं मैराथन लूँगा SFM का, बट भगवान की मंजूरी कुछ और थी एंड आइस में प्रॉब्लम होने की वजह से अब मैं नहीं ले सकता, क्योंकि मुझे स्ट्रिक्टली कहा गया है कि मैं अंधेरे में रहूँ। बट फिर भी आ, मुझे लगा आपके साथ बात करनी चाहिए, इसलिए मतलब इसी वजह से मुझे सनग्लास पहनना पड़ा, उपाय नहीं मेरे पास। तो I think अभी आप क्लियर हो तो आप बस मुझे एक बार, अब हम ज़्यादा समय में आपका बेकार नहीं करना चाहता, इसलिए बस मैं आपसे चैट बॉक्स में ये सुनना चाहता हूँ कि आप ये कह दो कि आप कोई क्विट नहीं करने वाले।
आप बस इतना सा मुझे बता दो कि कोई भी बच्चा आप क्विट नहीं करोगे, क्योंकि क्विट करके तो आप ज़िंदगी अपनी ऐसे ख़त्म करोगे। इससे अच्छा आप लड़ो ना, पूरा पूरा पेपर आप अटेम्प्ट करो, जितने ग्रुप जो भी आप एग्जाम देने वाले हो पूरा ख़त्म करोगे आप। तो कसम खा के जाओ यहीं से कि सर हम FR को बुला देंगे, है ना, FR पुराना प्यार था, हम उसे बुलाएंगे, अब हम SFM के पीछे भागेंगे। सिंपल, आप ये समझो, FR ने हमारे साथ दगाबाजी किया किया, अब हम आगे के पेपर के बारे में सोचेंगे, है ना। ये सिंपल स्ट्रेटेजी रखिए और आप मुझे प्लीज़ बता दीजिए चैट बॉक्स में एक बार कि हाँ हम, हम क्विट नहीं करने वाले, हम इतने कमज़ोर नहीं हैं, हम इतने कमज़ोर तो नहीं है कि हम, एक होता है ना कि इतने कमज़ोर थोड़े ना हम, हमने इतना कुछ सहा होगा अपनी लाइफ में, अब इतने कमज़ोर नहीं है कि हम FR का पेपर के चलते क्विट कर देंगे, है ना। बाकी सब्जेक्ट से उनमें हम स्कोर करने की पूरी भरपूर कोशिश करेंगे, चाहे वो SFM हो, ऑडिट हो, लॉ हो, कोई क्यों ना हो। तो कोई भी एक बंदा प्लीज़ ये मेक श्योर कीजिएगा कि आप, हाँ सही कहा एक जन ने, पुष्पा झुकेगा नहीं, वही हम नहीं झुकने वाले, हम पूरा कंप्लीट करेंगे अपन जो हमारा। अब आईसीए जैसा पेपर सेट करे करे, हमारे रेस्पॉन्सिबिलिटी के, हमारे रेस्पॉन्सिबिलिटी के हमें पूरा का पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है, सारे सारे पेपर्स जो हमने पढ़ाई किया है उसका हमें एग्जाम देना है, सिंपल सी बात है। तो वो स्ट्रेटेजी रखिए और कोई भी बंदा क्विट नहीं करेगा, ये बात आप प्लीज़ मेक श्योर कीजिएगा, कोई भी बंदा क्विट मत कीजिएगा। और SFM की तैयारी अभी से आप करने लग जाइए अच्छे से, अगर खुद से पढ़ाई नहीं हो रही तो रिविजनरी वीडियोस देख के आप तैयारी करने लग जाइए। तो आई होप अब आपको समझ में आ गया कि हाँ हम अभी हार नहीं मानने वाले। और मैं आपको सच बता रहा हूँ, लिखवा लीजिए मेरे से, बहुत सारे बच्चे पास होंगे एज यूजुअल, हमेशा भी पेपर टफ आता था, बहुत सारे बच्चे सीए बनते थे, पास होंगे। तो अब ये समझ लो आप पास होंगे, आप जो हार नहीं मानने वाले, जो सारे पेपर देने वाले, बहुत सारे बच्चे पास होंगे। जब फेब में, जनवरी में जब रिजल्ट आएगा जनवरी में, तो बहुत सारे बच्चे सीए बनेंगे 10 से 15 जनवरी के आसपास। आप उनमें से बहुत सारे उनमें से आप होने वाले हो जिनका सीए का टैग आएगा, जो या फिर एक ग्रुप निकालेंगे, बहुत सारे बच्चे आप लोग होने वाले हो। तो एक FR का पेपर है ना, ऐसा नहीं कि वो आपको सीए बनने से रोक सकते हैं, ग्रुप से रोक सकते हैं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो अब ये मेक श्योर कर लो कि आप में से बहुत सारे बच्चे सीए बनेंगे। तो अब इतना कह दिया मैंने कि आप सीए बनने वाले हो, तो आप बताओ आप कैसे छोड़ सकते हो अभी, है ना। तो अभी तो आपने स्टार्ट किया पेपर देना, एक पेपर आपका बीता है, तो बाकी पेपर्स के बारे में सोचिए, वो आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा। और कोई अभी हमें ना, मतलब एक होता है ना कि मैं आपके साथ डिस्कस ही नहीं करूंगा, कोई कोई ज़रूरत भी नहीं है डिस्कस करने का, कोई सेंस ही नहीं बनता है डिस्कस करने का। और मैं आपको ये कहना चाहूँगा, आप भी किसी के साथ डिस्कस मत कीजिएगा, ये चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, किसी के साथ पेपर डिस्कस मत कीजिएगा, खुद से भी मत कीजिएगा, अब छोड़ दीजिए, है ना। अब आगे के पेपर के बारे में सोचिए, ठीक है। चलो, thank you so much everyone.